सो हाय गाइस, तो आपका स्वागत है Quick Prep Maths Class पे। तो जैसा कि हम जानते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को हमारा Class 10 Maths का एग्जाम है। सो, उसी से रिलेटेड आज के वीडियो में हम हमारा जो chapter 3 है pair of linear equation in two variable, तो उसी चैप्टर को आज हम अच्छे से डिस्कशन करेंगे। उस चैप्टर को हम अच्छे से पढ़ेंगे कि इस चैप्टर से अगर एग्जाम हमारा एक भी क्वेश्चन आए तो इस चैप्टर से हमारा एक भी क्वेश्चन पे एग्जाम में ना छूटे, और जो हमारे प्रीवियस ईयर में इससे जो क्वेश्चन आए थे उसको भी हम अच्छे से सॉल्व करेंगे, और जो इस चैप्टर में जो हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिनको हमको पढ़ना चाहिए उनको भी हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग अ टाइम। तो चलिए देखते हैं कि इस चैप्टर से हमको क्या पढ़ना है कि जिससे कि अगर पेपर में एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आए तो क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। तो चलिए देखते हैं। सो फर्स्ट टाइम हमारा pair of linear equation in two variable and graphical method of their solution consistency inconsistency। यानी कि देखिए हमारे पास अगर कोई pair of linear equation in two variable है तो हमको उसको ग्राफ पे प्लॉट करना आना चाहिए। ग्राफ पे प्लॉट करना आना चाहिए मतलब देखिए कि अगर हमारे पास कोई दो Pair Of Linear Equation दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि बताइए कि इनके जो सॉल्यूशन वो कैसे यूनिक है या फिर नॉन सॉल्यूशन है या फिर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन है बाय ग्राफिकल मेथड। यानी कि देखिए जैसे कि अगर एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि four x plus two y plus nine, मैंने कोई सा भी एग्जाम्पल दे दिया रैंडमली, एंड अदर ले लेते हैं हम जैसे कि five x plus six y plus equal fifteen, ये ले लिया। अब हमको बोला जाएगा बताइए कि पहले आप इन दोनों को तो ग्राफ पे प्लॉट कर दीजिए और फिर बताइए कि इनका सॉल्यूशन कैसे, यूनिक या फिर नो सॉल्यूशन या फिर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तब हम कैसे करेंगे, देखिए, देखिए पहले हम इनको ग्राफ पे प्लॉट कर देंगे। जैसे सपोज अभी मुझको पता नहीं इनका सॉल्यूशन कैसे होगा, वैसे तो इनका यूनिक सॉल्यूशन हो जाएगा। अब देखिए जैसे इसका लाइन कुछ ऐसा होगा four x plus two y, इसका साइड ऐसे हो जाएगा और five x plus six y का लेफ्ट से ऐसे हो जाएगा। तो अब देखिए ऐसे एक लाइन पे यहाँ पे एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे तो यानी कि इनके जो सॉल्यूशन हो जाएंगे वो कैसे हो जाएंगे, यूनिक सॉल्यूशन। यानी कि और अगर देखिए दोनों जो लाइन है आपस में इंटरसेक्ट नहीं करती, दोनों लाइन आपस में ऐसे पैरेलल हो जाती है, तो अब इस केस में जो हमारा सॉल्यूशन होते हैं वो क्या होता है, नो सॉल्यूशन, क्योंकि इंटरसेक्ट ही नहीं किया तो नहीं इंटरसेक्ट नहीं, नहीं इंटरसेक्ट किया नहीं कोइंसाइड किया, तो यानी कि इस केस में सॉल्यूशन क्या होंगे, नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन। यानी कि पहले आपको ग्राफ पर प्लॉट करना आना चाहिए, और हो सकता है कि एक के ऊपर दूसरी लाइन आ जाए, ये पहले वाली लाइन है और इसी के ऊपर दूसरी लाइन भी आ जाए, तो इस केस में कितने सॉल्यूशन होंगे, the infinite number of solution. यानी कि इसको आपको ग्राफ पर प्लॉट करना चाहिए, इससे भी एक क्वेश्चन आ सकते हैं, infinite number of solution. So इसमें और फिर बता और फिर बता कि ग्राफ पर प्लॉट कर दिया। अब बताइए कि ये जो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट, यानी इनका जो सॉल्यूशन। अब कंसिस्टेंस क्या होता है, यानी कि अगर यूनिक सॉल्यूशन और अगर हमारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं तो इनको हम बोल देते हैं कि ये कंसिस्टेंट है, यूनिक एंड इनफाइनाइट, तो यानी कि ये कंसिस्टेंट हो जाते हैं। अगर आपका सॉल्यूशन देखिए यूनिक आए तो आप बोल दीजिए कि कंसिस्टेंट है, और अगर नो सॉल्यूशन है तो आप बोल दीजिए कि ये जो है नो सॉल्यूशन इनकंसिस्टेंट, और अगर आपके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन है तो क्या बोलना है, कंसिस्टेंट। ओके, अब ये हो गया, यानी कि ये टॉपिक आपको होता है कंप्लीट। अब नेक्स्ट है हमारा algebraic condition for number of solution. अब आपको देख ऐसी दो इक्वेशन दे दी जाए, इसी से हम समझेंगे, ये ग्राफिकल वाला मैं मिटा देता हूँ, इन्हीं दोनों एग्जाम्पल से हम समझेंगे, इसी एग्जाम्पल से। सब देखिए four x plus six equal fifteen, अब हमको क्या किया जाए, देखिए अब हमको बोला जाए कि इसको आपको ग्राफ पर प्लॉट नहीं करना, बताइए कि अलजेब्रिक मेथड से किनके सॉल्यूशन कैसे होंगे, यूनिक होंगे, इनफाइनाइट होंगे या फिर नो सॉल्यूशन। अब इसका हम कैसे बताएंगे, इसके लिए हमने एक चीज़ पढ़ा है कि A one upon A two not equal to B one upon B two, तो क्या, क्या सॉल्यूशन होते हैं, इनफाइनाइट। ये वाला केस, तीन का केस होते हैं ऐसे, A one upon A two not equal to B one upon B two, ये केस आपने पढ़ा होगा। इस केस में क्या होता है, यूनिक सॉल्यूशन, वन सॉल्यूशन, कुछ भी बोल दीजिए, यूनिक या फिर वन सॉल्यूशन। और इसको ही हम बोल देते हैं कि ये कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट, ओके। और इस, इससे हम बता देंगे अलजेब्रिक। और अगर हमारा रेशियो आ जाए A one upon A two का ratio is equal to B one upon B two के रेशियो के, एंड ये इक्वल आ जाए C one upon C two, तो अब इस केस में आप क्या बोलेंगे, इस केस में अगर आपका ये आ जाता है तो आप बोलेंगे कि जो आपका सॉल्यूशन है वो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन है। क्योंकि देखिए अगर आप उन दोनों इक्वेशन को प्लॉट करेंगे तो आपका जो लाइन हो जाएगा एक के ऊपर एक ऐसा आ जाएगा, पहली लाइन हो सकता है आपकी ऐसी हो और दूसरी लाइन जो होगी इसके ऊपर ऐसी आ जाए, तो इस केस में आपके क्या होंगे, infinite number of solution. So okay, infinite number of solution यानी कि आप बोल दीजिए इनफाइनाइट सॉल्यूशन, इनफाइनाइट, ओके। और इसको भी आप बोल देंगे कि ये आपका कंसिस्टेंट है। और जो नेक्स्ट जो हमारा केस आता है वो क्या होता है, जब पैरेलल का, पैरेलल में क्या होता है, A one upon A two का ratio equal B one upon B two not equal to C one upon C two. A one upon A two it's equal to B one upon B two, B one upon and not equal to C one upon C two. तो इस केस में आपके जो सॉल्यूशन होते हैं वो होते हैं no solution, no solution. So आप इन तीनों केस को अच्छे से याद कर लीजिए, हो सकता है कि इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, क्योंकि आपके जो क्वेश्चन आएंगे इन्हीं टॉपिक से आएंगे, इस टॉपिक के बाहर से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। सो इन तीनों केस को आप पढ़ लीजिए और हो सकता है इनका पक्का यूज हो। अब नेक्स्ट जो है हमारा वो है solution of pair of linear equation in two variable algebraically by substitution and by elimination. यानी कि देखिए आपको क्या हो, आपके पास ऐसी हो सकता है कि दो लीनियर इक्वेशन दे दी जाए और अब बोला जाए कि आप इनको सॉल्व करिए बाय सब्सटीट्यूशन या फिर एलिमिनेशन। हो सकता है कि पेपर में आपको लिख के दे दे स्पेसिफिकली कि आप इसको सॉल्व करिए बाय सब्सटीट्यूशन, तो उस केस में आप एलिमिनेशन से सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए आपको सब्सटीट्यूशन तो सब्सटीट्यूशन मेथड का प्रैक्टिस करना होगा। और हो सकता है कि आपको स्पेसिफिकली लिख के दे दे कि इसको आप सॉल्व करिए बाय एलिमिनेशन, तब उस केस में आप सब्सटीट्यूशन मेथड तो यूज़ कर नहीं सकते, इसलिए आपको एलिमिनेशन मेथड का भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। सो सिर्फ दो मेथड है, तो इसलिए इन दोनों का आप प्रैक्टिस कर लीजिए। और क्वेश्चन इनसे एक पक्का ही आएगा, क्योंकि लास्ट ईयर भी इससे एक क्वेश्चन पक्का ही आया था जिसमें हमको इनके एक्स एंड वाई की वैल्यू निकालनी थी। अब ऐसा क्वेश्चन आएगा इसको हम छोड़ के आएंगे तो बेइज्जती होगी, इसलिए इसको आप अच्छे से कर लीजिए।
नेक्स्ट है सम सिचुएशनल प्रॉब्लम, यानी कि देखिए क्या होगा, आपके पास एक वर्ड प्रॉब्लम लिखा होगा, अब उसको हम पढ़ेंगे अच्छे से और उससे हमारा कुछ लीनियर इक्वेशन बनेगा और उस लीनियर इक्वेशन से हमसे कुछ क्वेश्चन पूछ लेगा कि फिर ऐसे भी एक लास्ट एक केस स्टडी बेस आया था, केस स्टडी आया था, उसमें हमने, हमने पढ़ा था, फिर हमारा था वो जो लीनियर इक्वेशन बने थे उससे हमसे कुछ पांच क्वेश्चन पूछे थे, केस स्टडी बेस पांच क्वेश्चन। तो यानी कि इससे भी आप कर लीजिए, इसका आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, एनसीईआरटी में इसका क्वेश्चन भी है। सो, आपको यही इन्हीं चारों टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है। अब हम देखते हैं कुछ PYQ जिससे कि इन्हीं टॉपिक पे क्वेश्चन हमारे आए थे लास्ट ईयर। तो चलिए देखते हैं, तो चलिए PYQ देख लेते हैं। PYQ ये देखिए हमारा लास्ट ईयर का क्वेश्चन है। लास्ट ईयर हमारे केस स्टडी बेस पे आया था इस चैप्टर से, तो वो केस स्टडी बेस क्या है तो चलिए देखते हैं। सो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप book store shopkeeper gives books on rent for reading, मतलब ये कोई बुक शॉपकीपर है जो बुक देते हैं रीडिंग करने के लिए देता है उधार पे। He has variety of book in his store related on to the fiction stories and quizzes, मतलब इसके पास वेराइटीज ऑफ बुक्स है जो, जो उधार पे देते हैं। He takes a fixed charge for the first two days and an additional charge for substitution day या सब्सिक्वेंट डे। यानी कि देखिए ये जो बुक उधारी पे देते हैं तो मतलब कोई जो दो शुरू के जो दो दिन होंगे उसके फिक्स चार्ज होंगे और जो नेक्स्ट मतलब उसके जो अगले दिन होंगे तो यानी कि पर डे के पर डे का फिर अलग अलग चार्ज होगा। यानी कि जो फर्स्ट टू डेज होंगे उसके फिक्स चार्ज होंगे और जो अलग अलग दिन होंगे उसके मतलब अलग अलग चार्ज होंगे, वो डे बाई डे देखा जाएगा। Amruta paid रुपये twenty two for a book and kept for six days, यानी कि जो अमृता है, अमृता है उसने सिक्स डेज के लिए बुक लिया और ट्वेंटी टू रुपये पे किए। And why Radhika paid रुपये sixteen for keeping the books for four days, यानी कि जो राधिका है उसने फोर दिन के लिए बुक्स लिया और सिक्सटीन रुपये पे किया। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पे कुछ लिखा है assume that a fix charge रुपये X and additional charge per day रुपये वाई, यानी कि देखिए हमको बोला जा, बोला जा रहा है कि जो फिक्स चार्ज है उसको एक्स मानिए और जो एडिशनल चार्ज है पर डे उसको आप वाई मानिए। सो हमारा क्वेश्चन है इसमें देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा the situation of amount paid by Radhika. So देखिए पहले हम अमृता का यानी कि इससे हमारा एक इक्वेशन बनेगा। देखिए जो हमारा, हमारा फिक्स चार्ज उसको तो हमने मान लिया एक्स, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में गिवन है फिक्स चार्ज बी एक्स, यानी यह है for two days, for two days, for two days and जो हमारा है एडिशनल चार्ज पर डेज वह है रुपये वाई। ओके, अब हमसे बोला जाए कि अमृता जो है उसने सिक्स डेज के लिए बुक लिया, सिक्स डेज के लिए लिया, तो देखिए इसने सिक्स डेज के लिए बुक लिया यानी कि दो दिन का तो इसका फिक्स चार्ज होगा और दो और चार दिन का जो होगा उसका एडिशनल चार्ज होगा, क्योंकि देखिए जो शुरुआत में हमको क्वेश्चन लगे जो दो डे उसका उस पर तो फिक्स चार्ज लगता है, यानी कि उतना उसका रुपये लगना ही है, और जो चार दिन है उस पर लगेगा उसका एडिशनल चार्ज, यानी दो दिन पे उसका कितना रुपये लगेगा एक्स एक्स। और देखिए चार दिन दिया, यानी कि चारों दिन वाई वाई रुपीज़ लगेगा, यानी एक दिन में उसका लगता है वाई रुपीज़, तो यानी चार दिन में लगेंगे फोर वाई। और इसने कितने रुपये पेश किए, ट्वेंटी टू रुपये, यानी कि यहाँ से हमारा एक इक्वेशन बन गया। फिर से मैं आपको समझाता हूँ, देखिए अमृता जो है उसने सिक्स डेज के बुक लिया और जो हमारा टू डेज होता है उसमें फिक्स चार्ज लगता है, यानी कि टू डेज और प्लस फोर डेज और टू डेज पर लगता है रुपये एक्स एंड फोर डेज, यानी कि हर एक दिन पर लगता है रुपये वाई, यानी चार दिन पर कितने रुपये लगेंगे, चार वाई, और उसने टोटल रुपये कितने पे किए, ट्वेंटी टू, यानी कि यहाँ से एक इक्वेशन हमारा बन गया। और नेक्स्ट क्या है हमारा, राधिका ने भी पे किया, राधिका ने कितने दिन के लिए लिया है, फोर डेज के लिए, राधिका इस इन्होंने फोर डेज के लिए लिया है। सब देखिए इन्होंने टू डे फोर डेज के लिए, यानी दो डेज टू डेज जो उस पर तो फिक्स चार्ज लगेंगे एंड टू डेज पे एडिशनल चार्ज, टू डेज यानी इस पर तो फिक्स चार्ज लगते हैं जो होते हैं रुपये एक्स, ये हमको क्वेश्चन में गिवन है, और एडिशनल चार्ज हर एक दिन, हर एक दिन का रुपये लगता है वाई, तो दो दिन का दो वाई, टोटल अमाउंट कितना पे किया सिक्सटीन। सो ये हमारा नेक्स्ट इक्वेशन बन गया राधिका का। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पढ़ते हैं। The situation of amount paid by Radhika is algebraically represent. देखिए क्वेश्चन क्या है कि यह जो राधिका है ना, इसने जो अमाउंट पे किया उसको आप अलजेब्रिकली दिखाओ, यानी कि इक्वेशन बना दीजिए, सिर्फ वही बताएगा। तो देखो वो तो हमने बना दिया, ये हमारा इक्वेशन। तो ऐसा ऑप्शन देखिए आप, option D x plus two y it's equal to sixteen, यानी कि देखिए हमारा इक्वेशन बना दिया वही है। सिर्फ इतना आसान क्वेश्चन है जो कि हमने बहुत ईजिली कर दिया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the situation of amount paid by Amruta is algebraic. Question क्या सेम बस उसमें राधिका दे दिया, इसमें अमृता दे दिया, यानी कि जो अमृता है जो अमाउंट पे करेगी उसका आप अलजेब्रिक एक्सप्रेस बनाइए, यानी कि इक्वेशन बना दीजिए। ये वाला ऐसा ऑप्शन देख लीजिए कौन सा है, ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो गया। कुछ आसान है, कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्या, बहुत आसान है। अब नेक्स्ट सो देखिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है what are the fix charge for a book, यानी कि देखिए ये जो बुक है उसका फिक्स चार्ज यानी कि हम हमसे पूछा गया एक्स का, क्योंकि एक्स जो है ये तो फिक्स चार्ज है, एक्स जो है ये अपना फिक्स्ड चार्ज है, और जो वाई है वो तो अपना एडिशनल चार्ज है, वाई इज एडिशनल चार्ज. और हमसे पूछा गया कि हमारा फिक्स चार्ज है, यानी कि एक्स की वैल्यू सिर्फ हमसे पूछी गई है। अब देखिए दो इक्वेशन है, अब उसको सॉल्व करना, वहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी। कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्या, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यानी कि आप इसको दे दीजिए इक्वेशन वन, इसको इक्वेशन टू, क्योंकि हमसे पूछा गया फिक्स चार्ज और फिक्स चार्ज के एक्स, यानी कि एक्स की वैल्यू हमसे पूछी गई है। तो चलिए करते हैं। तो अब देखिए हमको सॉल्व करना है, हम लगा देते हैं एलिमिनेशन, जिससे कि एक्स कैंसिल हो जाएगा, यानी कि सब्ट्रैक्ट टू कर लीजिए from one, subtract two from one, इतना करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए एक्स प्लस फोर वाई, ये पहला वाला इक्वेशन मैं लिख रहा हूँ, minus x plus two y, ये आ जाएगा first twenty two minus sixteen, ये हो जाएगा सब्ट्रैक्ट टू फ्रॉम वन, बहुत आसान है। एक्स से x cancel out, four y minus two y, two y आ जाएगा, and twenty two minus sixteen six, और वाई की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से थ्री। हमको किसकी वैल्यू निकालनी है, फिक्स चार्ज, ये तो एडिशनल चार्ज है, तो अब निकालना कोई दिक्कत है कि ये वैल्यू इसमें हम पुट कर देंगे, आसानी से आ जाएगा।
X plus two y it's equal to sixteen. यहाँ पे आप y की वैल्यू थ्री पुट कर दीजिए तो आ जाएगा x plus six it's equal to sixteen and x की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी टेन। अब आपका देखिए आपको पूछा था फिक्स चार्ज है, अब देख लीजिए ऑप्शन है ऐसा कौन सा है, ऑप्शन बी ये, ये लीजिए आपका आंसर आ गया ऑप्शन बी। कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन क्या, बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया है, वो भी स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what are the additional charge for each subsequent day for a book. यानी कि हमसे पूछा गया जो एडिशनल चार्ज रखते हैं ना हर एक दिन पे वो क्या है, यानी एडिशनल चार्ज हमारा क्या है वाई, यानी हमसे पूछा गया वाई की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू। अब देखिए वाई की वैल्यू तो अभी हमने निकाली है थ्री, यानी कि आपका एडिशनल चार्ज क्या है थ्री। ऐसा ऑप्शन देखिए कौन से, option D, option D is correct answer. Next question देखते हैं, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है, what is the total amount paid by, by both if both of them have kept the book for two more days। यानी कि देखिए अमृता जो थी पहले उस, उसने देखिए अमृता जो थी उसने कितने दिन के लिए बुक रखा था, अमृता जो थी उसने रखा था, अमृता जो थी पहले उसने सिक्स डेज के लिए बुक रखा था, सिक्स डेज के लिए रखा था एंड राधिका ने फोर डेज के लिए, तब इनसे हमारा इक्वेशन बन गया था फोर डेज के लिए। अब हमसे बोला जाए दोनों ने दो दो दिन के लिए एक्स्ट्रा और ले लिया बुक, यानी कि पहले इसने छः दिन के लिए लिया था, अब दो दिन और ले लिया बुक, यानी कि आठ डेज के, एट डेज के लिए बुक ले लिया, एट डेज के लिए बुक ले लिया। राधिका ने चार दिन के लिए था, दो दिन के लिए और ले लिया, टू डेज, यानी कि कितने दिन के लिए ले लिया, छः दिन। बुक उधार पे लिया है तो पैसे तो देना ही पड़ेगा, यानी कि दोनों कुछ अमृता जो राधिका कुछ ना कुछ अमाउंट पे करेगी। अब जो दोनों अमाउंट कुछ, कुछ ना कुछ पे करेगी, टोटल अमाउंट कितना पे होगा, यानी राधिका और अमृता जो अमाउंट पे करेगी टोटल अमाउंट कितना पे होगा, सिर्फ हमको वो निकाल के बताना है। तो निकाल लेते चलिए देखते हैं। आठ दिन के लिए अमृता ने लिया, पहले अमृता को सॉल्व करते हैं। अमृता एट डेज के लिए बुक लिया है। अब हम जानते हैं दो दिन जो है उस पर हमारा लगता है फिक्स चार्ज, यानी two days plus six days हो जाएगा। टू डेज पे फिक्स चार्ज और सिक्स डेज पे एडिशनल चार्ज, एडिशनल चार्ज लगेगा। और देखिए टू डेज यानी फिक्स चार्ज क्या हमारा एक्स, एंड देखिए हर एक दिन पे लगता है हमारा वाई रुपीज, यानी सिक्स डेज के लिए कितना लगेगा सिक्स वाई, सिंपल से आते हैं। अब यहाँ पे आप ये एक्स एंड वाई की वैल्यू पुट कर दीजिए, आपका आ जाएगा कि अमृता ने कितना अमाउंट पे किया। तो देखिए एक्स की वैल्यू क्या है टेन, वाई की वैल्यू थ्री, तो यहाँ से क्या आ जाएगा ट्वेंटी एट, यानी कि अमृता जो कितना अमाउंट पे करेगी ट्वेंटी एट रुपीज़। अब राधिका का भी निकाल लेते हैं, राधिका अब देखिए इसने कितने दिन के लिए बुक लिया, छः दिन के लिए। अब हम जानते हैं कि दो दिन पे तो लगेगा हमारे क्या फिक्स चार्ज, और जो आगे के अगले दिन लगे हर एक एक दिन पे लगेगा उसका एडिशनल चार्ज, यानी कि दो दिन तो हो जाएगा इसका फिक्स चार्ज, और जो हमारा चार दिन होगा उस पर लगेगा इसका एडिशनल चार्ज हर एक दिन पे। यानी कि देखिए दो दिन है यानी फिक्स चार्ज तो इसका सेम है, यानी दो दिन जो शुरुआत करूँगा उस पर तो फिक्स चार्ज यानी एक्स एंड फोर डेज, यानी हर एक दिन पर लगता है उसका रुपये वाई, तो चार दिन पे कितने लगेंगे फोर वाई।
X की वैल्यू क्या है, इसमें हम सिर्फ वैल्यू पुट करेंगे और हमारा राधिका का जितना अमाउंट पे किया होगा वो आ जाएगा। एक्स की वैल्यू हमने अभी निकाली थी टेन, वाई की वैल्यू निकाली थी थ्री, इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा हमारा ट्वेल्व प्लस टेन ट्वेंटी टू। अब देखिए अमृता जो है उसने ट्वेंटी एट रुपीज़ पे किए है और राधिका उसने ट्वेंटी टू, यानी कि टोटल अमाउंट कितना पे हुआ इन दोनों को ऐड कर लीजिए आ जाएगा फिफ्टी, यानी कि टोटल अमाउंट पे हुआ है फिफ्टी। ऐसा ऑप्शन देखिए कौन सा है, ऐसा ऑप्शन है आपका option C, option C is correct answer. So ये देख लीजिए आपका स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में वो भी हमारा केस स्टडी बेस है, इस chapter three pair of linear equation in two variables है, वो भी बहुत आसान क्वेश्चन था। यानी देखिए आपको क्या होना चाहिए, आपको पहले वो जो केस स्टडी बेस है उसको पहले पढ़ना आना चाहिए, उससे आपका लीनियर इक्वेशन अगर बन जाता है तब आपका क्वेश्चन बहुत ईजी से हो जाएगा। तो इस चैप्टर में से जो मैंने आपको चार टॉपिक मेनली, मेनली बताया उनको आप पढ़ लीजिए और इस चैप्टर, ये जो चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। सब हम लेंगे एक ऐसे ही न्यू वीडियो में जिसमें हम अपनी वो Class 10 की मैथ्स का प्रिपरेशन को अच्छे से जल्दी से और कंप्लीट करेंगे, और जो हमारा आगे जो दूसरा चैप्टर उनका भी वीडियो इस चैप्टर चैनल पर जल्दी आ जाएगा। तब तक के लिए उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।